खेसारी के साथ संघर्ष जैसी मूवी करने वाले प्रोडूसर रत्नाकर कुमार क्यों हैं उनसे खफा? जी हाँ, और पवन सिंह पर क्यों है वो इतने खुश? आज हम आपको बताएंगे इसकी पूरी रिपोर्ट और साथ ही आपको बताएंगे कि खेसारी से नाराज़गी की सबसे बड़ी वजह बनी खेसारी का धड़ाधड़ गाना निकालना। जी हाँ, प्रोड्यूसर और वर्ल्ड वाइड रिकॉर्ड के मालिक, भोजपुरी के कई दिग्गज फिल्मों के निर्माता, कई बड़े गानों के प्रोड्यूसर रत्नाकर कुमार काफ़ी खफा हैं भोजपुरिया इंडस्ट्री के दबंग स्टार खेसारी लाल यादव से। और इसकी सबसे बड़ी वजह बनी है खेसारी की धड़ाधड़ गाने निकालने वाली जो रैली है, यानी कि एक गाना आया नहीं कि दूसरा गाना तुरंत, दूसरा गाना आया नहीं कि तीसरा गाना, और ऑडियंस को सोचने का मौका तक नहीं मिलता है कि कौन सा गाना सुने और कौन सा नहीं। और ऐसे में रत्नाकर कुमार को गुस्सा आ गया खेसारी लाल यादव की इस नीति पर और खेसारी के साथ फिलहाल वो कोई काम नहीं कर रहे हैं। जी हाँ, कहाँ तो रत्नाकर कुमार खेसारी के साथ काफ़ी काम करते नज़र आ रहे थे, काफ़ी फिल्मों के लिए और काफ़ी एल्बमों के लिए, लेकिन अब रत्नाकर कुमार ने खेसारी से हाय तौबा कर ली है। और खेसारी जो इस तरह से लगातार गाने लेकर आ रहे थे, इस वजह से भी, इसके पीछे वजह बताई जा रही थी कि वर्ल्ड वाइड रिकॉर्ड से भी खेसारी का एक गाना आने वाला था और उसी समय स्पीड भोजपुरी पर खेसारी ने कई गाने, जी हाँ कई गाने हफ्ते भर में तकरीबन तीन से चार गाने लेकर आए और जिसकी वजह से वर्ल्ड वाइड रिकॉर्ड का वो गाना उठ नहीं पाया। गाना बहुत ही बेहतरीन था लेकिन वो गाना उठ नहीं पाया और इस वजह से रत्नाकर कुमार आगे के प्रोजेक्ट्स के लिए खेसारी से कन्नी काट रहे हैं। वहीं दूसरी तरफ रत्नाकर कुमार ने पवन सिंह की बहुत तारीफ़ की है। उन्होंने कहा कि इस लॉकडाउन में, इस कोरोना काल में पवन ने उनका बहुत साथ दिया है और पवन के गानों ने इंडस्ट्री में मधुरता बरकरार रखी है। पवन के काम करने की स्टाइल को जहां रत्नाकर कुमार प्रेज करते नज़र आते हैं, वहीं खेसारी के स्टाइल को वो ज़रा भी पसंद नहीं करते और खेसारी के लिए वो यही कहते हैं कि गाने थोड़ा कम गाएं और फैंस को किस तरह के गाने पसंद हैं उस तरह के गाने गाएं तो ज़्यादा अच्छा होगा। भोजपुरी जगत की हॉट और मसालेदार गॉसिप के लिए हमें सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलिए।